हेलो एंड नमस्कार फ्रेंड्स, my students. तो आज जो वीडियो है आपके सामने वो आपका Active Voice और Passive Voice का आपका दूसरा भाग है। पहला भाग हम डाल चुके हैं जिसमें आपके कुछ Active Voice और Passive Voice की परिभाषा, उसके डिफिनीशन एंड उसके कुछ एग्जांपल्स बताए थे बिना रूल के। तो हमने Active Voice और Passive Voice की बेसिक चीज़ें बताई थी उस वीडियो में, आप उसको देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी इंग्लिश प्लेलिस्ट की, ग्रामर की, तो उसमें आपको मिल जाएगी, पूरा टेंस मिल जाएगा, पूरा यूजेज मिल जाएंगे, सभी यूजेज जैसे हैज, have, to, may, might, can, could, सारी चीज़ें यूजेज हैं उसमें, पूरा ट्रांसलेशन और बहुत सारे विषय की सब्जेक्ट की लिंक जो डिस्क्रिप्शन में है। तो आज जो है दूसरा भाग है, तो मैं संतोष कुमार पटेल और स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपके सामने जो आज है दूसरा भाग में ये Active Voice और Passive Voice के कुछ रूल हैं। इन रूल को आपको ज़रूर याद करना है और याद इसको करना नहीं है, बहुत जल्द याद हो जाएगा। इसको हम समझाते हैं कैसे याद करना है। उससे पहले हम बता देते हैं कि आपको एक्टिव और Passive Voice क्या चीज़ है। एक Active Voice होता है और एक Passive Voice होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक। Active Voice और पैसिव में आपके क्या फ़र्क होता है, जैसे कि यहाँ पर इसमें सब्जेक्ट जो होता है और वर्ब और ये तीन चीज़ें होती हैं। तो इसमें सब्जेक्ट की प्रधानता होती है, Active Voice में सब्जेक्ट की प्रधानता होती है, यानी सब्जेक्ट को मेन माना जाता है और सब्जेक्ट की प्रधानता झलकती है, उसे पता चलता है कि Active Voice है। पर Passive Voice में ये जो ऑब्जेक्ट होता है इसको एज ए सब्जेक्ट मान लिया जाता है और सब्जेक्ट को एज ए ऑब्जेक्ट मान लिया जाता है, यानी इसमें ये आपका ओ वी एस हो जाता है, इसका उल्टा हो जाता है, इसमें इसका उल्टा हो जाता है। तो इस तरह से रूल इसका इस ये आपस में इस तरह से इंटरचेंजेज होते हैं। और चेंज होने के लिए कुछ बीच में नियम है, वर्ब जो चेंज होते हैं। अब इन वर्ब का रूल जो है, इस वर्ब का रूल यहाँ पर दिया गया है, सारे वर्ब के रूल हैं अलग से चेंज होंगे। बाकी एस वी, एस का ओ में और ओ का एस में, सब्जेक्ट एस का मतलब सब्जेक्ट, ओ का मतलब ऑब्जेक्ट और वी का मतलब वर्ब इसमें है। तो आपका ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बना रहेगा, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बना रहेगा। इसमें हम समझिए, इसमें आपका ऑब्जेक्ट जो है इसकी प्रधानता झलकेगी Passive Voice में, और Active Voice में आपके सब्जेक्ट की प्रधानता झलकती है। तो दोनों में हमें यही पता चलता है कि सब्जेक्ट में, जिस सेंटेंस में सब्जेक्ट आपका पूरा जोर सब्जेक्ट पर दिया जा रहा है, यानी सब्जेक्ट द्वारा कुछ किया जा रहा है, सब सब्जेक्ट पे काम हो रहा है, तो आपका Active Voice होगा। और जिसमें आपका सब्जेक्ट के कर्म जो वो सब्जेक्ट द्वारा हो रहा है, मतलब ऑब्जेक्ट एज ऑब्जेक्ट जो होता है उसको सब्जेक्ट मान लिया जाता है, तो उस उसके द्वारा जो काम वो हो रहा है, वो काम उसके ऊपर हो रहा है, तो कुल मिला करके वो होगा। अभी इसमें हम समझा देंगे। तो ये आपका Active Voice Passive Voice हो जाएगा। अब ये जो चेंजेज होंगे इस रूल से होंगे, और ये क्या है, सारी चीज़ें कि आपकी क्रियाएं चेंज होंगी। ये वर्ब जो होते हैं टेंस के हिसाब से क्रिया का चेंज और मॉडल एक्सिलरीज, ये भी वर्ब है, इसका भी चेंज, और ये भी प्रोनाउन में कुछ प्रोनाउन होते हैं इनका चेंजेज। तो इनको हम बेसिक तरीके से बहुत जल्दी कवर कर लेंगे, ये आपको याद नहीं करना है, बहुत जल्द एक बार देखिए कैसे याद करना है उसको देखिए, बाकी ये चीज़ तो आपको याद करना पड़ेगा, इसको याद कर लीजिएगा। आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़े होंगे, डायरेक्ट इनडायरेक्ट करना पड़े होंगे, प्लेलिस्ट में आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट पूरा मिल जाएगा, पूरा डायरेक्ट इनडायरेक्ट खत्म किए हैं। इसमें आपको प्रोनाउन कैसे पढ़ना है, प्रोनाउन पढ़ लेंगे तो आपको ये पता है आई का जो उसमें होता है आपका एक होता है ऑब्जेक्टिव केस, पॉजिटिव केस, तो पॉजिटिव केस होता है उस उसी के हिसाब से हम इसको करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपका ऑब्जेक्टिव केस होता है और डायरेक्ट इनडायरेक्ट में आपको पॉजिटिव की केस भी यूज होता है, ऑब्जेक्टिव केस भी यूज होता है, सभी केसेज यूज होते हैं उसमें प्रोनाउन के। लेकिन इसमें क्या होता है आपका सब्जेक्टिव केस और ऑब्जेक्टिव केस यूज होता है प्रोनाउन का। जैसे कि यहाँ पर आई, आई का आपका मी होगा, याद रखना आई, मी और माई होता है, तो वो आपका पॉजिटिव केस नहीं यूज करना है, केवल ऑब्जेक्टिव केस यूज करना है। आई का मी एकदम याद हो जाएगा, आई का मी, वी का अस, वी का अस, ठीक, आई मैं, अस और मी का मुझे, तो आई मी मैं मुझे, तो दोनों एक ही चीज़ है। वी हम, अस हमें, वही चीज़ है। यू तुम, यू तुम वही, ही वह, हिम उन्हें, वो, सी वह लड़की के लिए, हर उनका या उसका जो भी है उनका उन्हें, इट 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 का इट ही रहेगा, दे का देम हो जाएगा। तो ये आपका चिन्ह I me we us you you he him she her it it they them, इसको जरूर याद करना। अब इसको चेंज कैसे याद करना, इसको याद नहीं करना, बस ये समझ लीजिए। ये जितने भी मॉडल एक्सिलरीज होते हैं, जैसे कि कैन, कुड, कैन से बनता है कुड, याद रखिएगा ये दोनों एक ही चीज़ होते हैं। मे से बनता है माइट और मस्ट अलग होता है, शुड वुड ये अलग होते हैं। ये विल और विल और शैल के आपके पास्ट फॉर्म होते हैं। तो इसमें देखिए शैल और विल ये भी ले लेंगे, इसमें ये भी आ जाएगा। तो ये शैल शुड ये जितनी भी चीज़ें होंगी याद रखना, can could may might shall should will would और मस्ट, ये जितनी भी चीज़ें हैं इनके बाद आपको Passive Voice में वी लगाना है। क्या लगाना है? बी, बस यही लगाना है। जितने भी हैं, कैन कुड एक हो गया, मे माइट दो हो गया, शैल शुड एक हो गया और विल वुड ये भी हो गया, मस्ट हो गया। तो इन सभी में आपको उसके बाद Passive Voice में बी लगा देना है, याद करने की ज़रूरत नहीं, याद हो जाएगा, अंडरस्टैंड हो गया होगा पूरा। तो इसमें देखिए टेंस के हिसाब से परिवर्तन बच रहा है। टेंस के हिसाब से परिवर्तन एकदम आसान है। जो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस होता है, अगर टेंस ना पढ़े हो, टेंस नहीं जानते हैं तो टेंस पूरी प्लेलिस्ट है, उसमें पूरा टेंस पढ़ाई हुई है, बारह टेंस पूरा कवर किए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं एकदम आसान भी से, एकदम हिंदी में, एकदम लोकल लैंग्वेज द्वारा। यहाँ पर आपको देखिए प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में आप समझते हैं कि उसमें क्या होता है, यस या यस यूज होता है। अगर निगेटिव रहेगा, इंट्रोगेटिव रहेगा तो do does use होगा। पर अगर आप पहचान जाते हैं कि ये प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है तो उसमें आपको इज एम आर में परिवर्तन करना है और क्रिया का थर्ड फॉर्म यूज करना है। इसमें हमेशा ही उसको जानते हैं, यानी do does या यस या यस हो तो आपको इज एम आर उस लगाना है। अगर इज एम आर लगा हो, अगर इज एम आर लगा हो तो इसका मतलब कंटिन्यूअस टेंस होगा, और जब कंटिन्यूअस टेंस होगा तो उसमें बीइंग लगेगा, चाहे ये कंटिन्यूअस हो और चाहे ये कंटिन्यूअस हो, दोनों कंटिन्यूअस में ध्यान दीजिए। कंटिन्यूअस अगर आ जाता है, चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो चाहे पास्ट कंटिन्यूअस हो, दोनों में अगर आप पहचानना जानते हैं is am are was were, ये सब क्या है कंटिन्यूअस की सहायक क्रिया। अगर ये मिल रहा है तो इसके बाद आपको बीइंग लगा दें। इसको हम और सरल से बताएंगे, अगला जो पार्ट होगा उसमें ये सारी चीज़ें कवर कर लेंगे, ये बिना याद किए ही हो जाएगा, लेकिन आज याद कर लीजिए तो ज़्यादा अच्छा है। तो इसमें देखिए ये इज एम आर के बाद आपको जो कंटिन्यूअस बता रहा है उसमें आपको बीइंग लगा देना है। इसमें क्या लगाना था, इज एम आर, तो इज एम आर पहले से लगा हो, वाज वर पहले से लगा हो तो आपको बीइंग लगा देना है। यानी प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस हो या पास्ट इंडिफिनिट टेंस हो तो उसे हमें कंटिन्यूअस वाली सहायक क्रिया को यूज कर लेना है। जैसे इसमें देखिए present indefinite present continuous tense में क्या होता है यूज सहायक क्रिया इज एम आर यूज होता है तो इज एम आर इसमें यूज कर लेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे पास्ट इंडिफिनिट टेंस में डिड होता है या सेकेंड फॉर्म होता है, यहाँ पर हम लगा दिए हैं आगे, या तो डिड होगा या तो सेकेंड फॉर्म होगा, तब समझ जाएंगे कि पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, और पास्ट इंडिफिनिट टेंस है तो आपका वाज और वर लगेगा। और वाज वर पहले से लगा हो तो इसका मतलब कंटिन्यूअस है, तो इसका मतलब वाज वो मतलब बीइंग लग जाएगा। कंटिन्यूअस में सब बीइंग और एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा बस। और परफेक्ट में, परफेक्ट में आप समझते हैं थर्ड फॉर्म होता है, या तो हैज have had होगा, हैड होगा तो पास्ट, have has होगा तो प्रेजेंट, दोनों में हमेशा थर्ड फॉर्म यूज रहेगा, ये पता चल जाएगा, टेंस पहचान लेंगे। तो कुछ भी नहीं करना, हैज have had कोई भी कुछ भी हो तो आपको उसके बाद बीइंग लगा देना, एकदम आसान है। अगर कंटिन्यूअस I N G वाला नज़र आ रहा है या I N G वाला अगर आपको नज़र आ रहा है, ध्यान दीजिए I N G वाला नज़र आ रहा है तो यहाँ पर I N G वाला अगर आपको नज़र आ रहा है तो उसमें बीइंग लगा देना है, और केवल क्या लगा देना है, बीइंग लगा देना है। ध्यान दीजिएगा ये I N G वाले में बीइंग लगा देना है, क्या लगा देना है, बीइंग, ठीक। और ये देखिए इसमें ये हैज हैड have had वाले में यानी थर्ड फॉर्म वाले में क्या लगा देना, जिसमें थर्ड फॉर्म हो तो उसमें आपको बीन लगा देना है एक्स्ट्रा, जो हेल्पिंग वर्ब होता है सहायक क्रिया के बाद बीन लगा देना है। आई आई I N G वाली मुख्य क्रिया में अगर I N G जुड़ा है तो उसमें सहायक क्रिया के बाद आपको बीइंग लगा देना है बस। और अगर आपका प्रेजेंट टेंस में हो, प्रेजेंट में ही हो, तो उसमें जो कंटिन्यूस वाली सहायक क्रिया यूज होती है उनको यूज कर दीजिए। बचता है आपका परफेक्ट पास्ट कंटिन्यूस और प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। ओ परफेक्ट की परफेक्ट कंटिन्यूस जो होता है उसका बदलाव नहीं होता है। ध्यान दीजिए, कोई भी टेंस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस, इन सब का बदलाव नहीं होता है। कोई भी परफेक्ट कंटिन्यूस का बदलाव नहीं होता है, तो उसको छोड़ ही दीजिए। बच रहा है फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस और future perfect tense. Future continuous tense का भी बदलाव नहीं होता है, तो इसलिए इसको हम नहीं समझते हैं। इसलिए नहीं होता, इसको भी समझ लीजिए, क्योंकि ये सहायक क्रियाएं जो यूज हो रही हैं, देखिए ये खुद ही कंटिन्यूस परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस की सहायक क्रिया है, ये भी और यहाँ पर भी, इसलिए परफेक्ट कंटिन्यूस का बदलाव नहीं होता है। और हम बचता है फ्यूचर, फ्यूचर में एकदम आसान है। Will shall को मैंने बताया था, उसको आपको उसके बाद बी ही लगा देना है। और यहाँ से शैल have, अगर हैज have कहीं भी आ गया है तो उसके बाद बीन लगा देना, बाकी सारी चीज़ें वही हैं, हैल है, ठीक। इसके बाद ये सारी चीज़ें याद हो जाएगी बहुत जल्दी। अगला जो पार्ट होगा, ये सारी चीज़ें हम इतने लिखे हैं, लिखना ही नहीं पड़ेगा, इसको एक ही बार में कवर करेंगे और दूसरी तरह रूल बनाएंगे। वो पार्ट जरूर देखिए, वेट करती रहेगा, इसके बाद आ जाएगा। चलिए इसमें देखते हैं कैसे अनुवाद है। वह खाना पकाता है, इसको पहले ट्रांसलेशन करते हैं। ट्रांसलेट करने के लिए आपको टेंस पढ़ लेना चाहिए था, अगर पढ़ लिए हुए हैं तो अच्छी बात है, नहीं पढ़े हुए हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट चेक करिए और आपको टेंस पूरी प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ से टेंस पढ़ लीजिए। टेंस बहुत ज़रूरी है क्योंकि टेंस के हिसाब से हम एक पूरी पूरे एक स्टोरेज ट्रांसलेट करवाते हैं हर हफ्ते में। अब की हफ्ते का ट्रांसलेशन हो सकता है कल हो जाए। तो यहाँ पर देखिए इसका ट्रांसलेशन करते हैं और जो ट्रांसलेशन होगा वो आपका Active Voice में होगा, ठीक है। वह खाना पकाता है तो क्या हो जाएगा, वह का होगा ही, पकाता है आपका इंडेफिनिट टेंस तो हो जाएगा कुक्स, ठीक, the food, ये हो गया आपका इंडिफ वो Active Voice में। Passive Voice क्या होगा, पहले हम Passive Voice में क्या लिखना होता है, पहले object, object as a subject के रूप में, तो ऑब्जेक्ट है the food, तो the food पहले लिखना है, एकदम आसान भी इससे समझिएगा। पीछे के the food को आपको ऑब्जेक्ट को पहले लिखना है। देखिए एक कर्ता हो गया, क्रिया हो गया, कर्म हो गया, तो कर्म को पहले लिखना है, कर्ता को बाद में लिखना है, कर्ता को कर्म की जगह, कर्म को कर्ता की जगह रख देना है बस। और यहाँ पर देखिए नियम हम क्या लिखे हैं, हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब, अब एस I S लगा है तो इसका मतलब प्रेजेंट इंडिफिनिट है, एस I S है तो उसमें ई जे एम आर लगेगा, वो भी एक वचन बहुवचन के हिसाब से, एक वचन बहुवचन आप टेंस के हिसाब से समझिए। ही क्या है, एक वचन है तो किस साथ आपका लगेगा इज. उसके बाद आपका क्या होता है, क्रिया का थर्ड फॉर्म, मुख्य वर्ब, मेन वर्ब, एम बी मतलब मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो कुक का थर्ड फॉर्म कुकेड होगा। उसके बाद आपका बाई यूज होगा, बाई लगा दिए।
ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पर ही है, ही का ऑब्जेक्ट, ही का ऑब्जेक्टिव रूप, ही का ऑब्जेक्टिव रूप यहाँ पर देखिए हिम होता है, हिम लगा दिए, ये हो गया Passive Voice. ठीक, इसके हिसाब से अभी अगला करते हैं। तुम पत्र लिखते हो, वही सब क्रिया आपका होगा, तुम का होगा यू और लिखना का होगा राइट। तुम के साथ ऐसे एस लगता नहीं है, फिर भी इंडेफिनिट है तो ए लेटर, ठीक, ये हो गया। और इसके बाद जैसे ही हम देखते हैं यहाँ पर हम कर्म को पहले लिखते हैं तो ए लेटर, उसके बाद आपको क्या लिखना है, सहायक क्रिया। सहायक क्रिया देखते हैं टेंस के हिसाब से, टेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के सहायक क्रिया इज एम आर में चेंज होगा, तो ए लेटर आपका एक वचन तो इज होगा, और उसके बाद आपका राइटन का रिटर्न हो जाएगा, रिटर्न हो गया। उसके बाद आपका बाई लगेगा, बाई के बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट you है, यू का ऑब्जेक्टिव रूप यू होता है, ये हो गया। इसके बाद चलते हैं, श्याम टीवी देख रहा है तो श्याम टीवी देख रहा है, यस, ये श्याम हो गया, देख रहा है कंटिन्यूअस है श्याम के साथ, इसका मतलब इज वाचिंग क्या TV, Shyam is watching TV या द टीवी लगा सकते हैं, Shyam is watching the TV, ठीक, द टीवी लगाइए, द टेलीविज़न जिसको बोलते हैं। अभी ये कर्म को पहले रखना है, द टेलीविज़न, द टीवी। उसके बाद इसमें इज एम आर है तो इज एम आर तो रहेगा ही, कंटिन्यूअस में वो सहायक क्रिया रहेगी, बस बीइंग जोड़ देना है, और तो इज एम आर इसमें लगा लेंगे अपने हिसाब से, जो भी एक वचन बहुवचन हो, करता एक वचन बहुवचन समझ करके। अब बीइंग लगा देना है और बीइंग लगा दिए। अब इसके बाद देखते हैं क्या लिखना है, क्रिया, मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया वॉच है, वॉच्ड हो जाएगा थर्ड फॉर्म। और उसके बाद बाई, बाई श्याम, श्याम का जो लड़का है तो श्याम का श्याम ही रहेगा क्योंकि ये नेम है, बाकी ही का हिम होता है, कर लड़का रहता था। रोहन ने फूल तोड़ा तो रोहन ये Active Voice में हो जाएगा क्या, रोहन तोड़ा, ये देखिए तोड़ा, रोहन ने फूल तोड़ा, ये आपका पास्ट इंडिफिनिट टेंस है तो रोहन प्लकेड, Rohan plucked the flower, the flower. अब हो जाएगा, इसको पहले लिखना है, किसको, कर्ता को पहले लिखना है, पैसे में द फ्लावर। अब उसके बाद इसके साथ हमने देखना है कौन सा टेंस है, ये past indefinite tense, past indefinite tense उसके बाद डिड का यूज हो रहा होगा, डिड का यूज हो रहा है तब हमें वाज वेयर में चेंज करना है। वाज और वर में चेंज करने के लिए हम देखते हैं कौन सा टेंस है, मतलब कौन सी वो एक वचन बहुवचन का द फ्लावर वाज में होगा। द फ्लावर वाज क्या होगा, प्लकेड का प्लकेड ही होगा क्योंकि ये थर्ड फॉर्म में ऐसे ही होगा, तो प्लकेड। उसके बाद क्या है, प्लकेड बाई लगेगा, उसके बाद बाई किससे है, रोहन है, नाम है तो नाम ही रहेगा। इस तरीके से इसको हम चेंज करना सीखेंगे। क्या सीखे, एक बार फिर से रिवीजन कराते हैं हमें। ये तो आपका यह, ये हम तो हिंदी लिख करके बताएं, हिंदी नहीं रहेगा आपका, यही ये चीज़ रहेगी आपका, ये चीज़ रहेगा, ठीक, यही चीज़ आपको दी रहेगी, इसको चेंज करना होगा। तो क्या करेंगे, पीछे को कर्म को पहले, कर्म को हम पहले करता रहता है, फिर उसके बाद मुख्य क्रिया, उसके बाद आपकी कर्म रहता है। तो पूरे कर्म को उठाकर आगे रखना होता है, पढ़ने के बाद पता चल जाएगा। और जो उसके बाद कर्म को देखने के बाद हमें सहायक क्रिया देखनी होती है टेंस के हिसाब से। सहायक क्रिया को देखेंगे, सहायक क्रिया जैसे ही देखते हैं मुख्य क्रिया पर जाते हैं, उसका थर्ड फॉर्म हमेशा यूज करना है। और कभी-कभी सहायक क्रिया के बाद कुछ चीज़ें यूज होती हैं जो बीइंग और बीन ये सारी चीज़ें यूज कर लेना। और उसके बाद हम ये जो कर्ता होता है, कर्ता का ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की जगह पर रख रहे हैं, आप पीछे रख रहे हैं तो ऑब्जेक्टिव रूप लिखेंगे, ये इसके हिसाब से रखेंगे इसको, और इसी तरह से इसको हल कर लेते हैं। इसके बाद इसमें हम होमवर्क दे देते हैं, अगला पार्ट आपका आ जाएगा एक्टिव पैसिव का, तो उसको देख लीजिए। इसमें कहीं पर आपको दिक्कत अगर होती है तो कमेंट कर दीजिएगा, अगर न दिक्कत हो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, अगर हो सके सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, लेकिन कमेंट जरूर करना, अच्छा बुरा कमेंट करने से आपका ज़रूर हमें कुछ ना कुछ चीज़ें मिलती हैं। ठीक, सी कॉल्स यू पहला लिख देते हैं, इसको आप होमवर्क है, ठीक, ये होमवर्क है, ये हो गया एक। दूसरा नंबर, दूसरा नंबर हम कोई दूसरे टेंस का ले लेते हैं, ठीक, मान लीजिए हम्म, अशोक वाज टीचिंग Kavita, Ashok was teaching a poem, ये हो गया। तीन नंबर देखते हैं, तीन नंबर, तीन number he had, he had eaten the food. ये इसको एक फोर और देते हैं दूसरे टेंस का, you will come in the room. ये चार होमवर्क हैं, इस होमवर्क को कर लीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा, कमेंट कर कर होमवर्क कर दीजिए, नहीं तो अगर आप कमेंट नहीं कर पाते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको टेलीग्राम चैनल होगा, वहाँ पर जा कर के पूरा स्क्रीनशॉट इसका लिख करके उसको वहाँ पर भेज सकते हैं। बाकी बहुत सारी वीडियो, पिछली वीडियो है उसको जाके देख सकते हैं, कैसे आपको दस दिन में तैयारी करनी है, बारह दिन में तैयारी करनी है आपको एक हफ्ते में, और अभी से लेकर के इस अक्टूबर से लेकर के आपको फरवरी के पहले पहले कैसे तैयारी करना है उसकी भी सब्जेक्टिव सारी वीडियो है। और सुबह से उठने के क्या फ़ायदे हैं और आपको कौन कौन से सब्जेक्ट को कब को पढ़ना है, टाइम टेबल कैसे बनाना है, पिछली नेक्स्ट वीडियो इसकी प्रीवियस वीडियो जो थी वो आपका यही थी, उस वीडियो को जरूर देखिए। हाँ, आई बटन पर मिल जाएगी, नहीं तो इंड स्क्रीन पर मिल जाएगी, या डिस्क्रिप्शन चेक करिए, वहाँ पर आपको मोटिवेशनल वीडियो सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। नए चैनल पर हंड्रेड परसेंट विजिट करिए, सभी मिल जाएगी। वह और कंप्यूटर एजुकेशनल वीडियो आपको चैनल पर मिलती रहेगी और लेटेस्ट न्यूज़ अपडेटेड जो भी होगी स्टूडेंट से रिलेटेड वो भी मिलेगी, और पढ़ाई से रिलेटेड हुई आपके इंग्लिश का पूरा कोर्स खत्म करेंगे। फिजिक्स केमिस्ट्री की न्यूमेरिकल्स हल कराते रहते हैं, कैसे न्यूमेरिकल्स को कैलकुलेट करें, कैसे वैल्यू को पुट करें और कैसे हम समझें कि कौन से सूत्र को लिखना लगाना है, वो सारी सवाल आपको आपको वहाँ पर चैनल पर मिल जाएगी, जाकर देख सकते हैं। तो यही था, ओके। अगर कहीं पर कोई दिक्कत हो तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा। ये सारी चीज़ें हैं। नमस्कार, फिर मिलेंगे। जय हिंद।